Minors and cofactors निकालेंगे हम एक matrix के। तो matrix दी है वन टू फोर सेवन, ये एक two rows and two columns की matrix है। इसकी पोजीशंस होती है A one one, A one two, A two one and A two two. मतलब first row first column, first row second column, second row first column and second row second column. So जो भी एलिमेंट का हम देख रहे हैं माइनर, उसका ऑपोजिट वाला एलिमेंट उसका माइनर रहेगा। जैसे ए वन वन करेगा ए टू टू। तो सबसे पहले हम minors निकालेंगे। पोजीशन लिखते जाइए, ए वन वन उसकी पोजीशन पर है वन एलिमेंट, उसके बाद ए वन टू की पोजीशन पर है टू एलिमेंट, तो उसका ऑपोजिट वाला जो भी एलिमेंट है वो उसका माइनर रहेगा। जैसे वन का माइनर आ गया सेवन, टू का माइनर उस रोज कॉलम को हाइड करने पे आया फोर, टू वन मतलब फोर जो है उसका फोर का माइनर आ गया आपका, फोर वाले की रो भी हाइड हो गई, फोर वाले का कॉलम भी, तो उसका ऑपोजिट इज़ टू, ऑपोजिट या उसके डायगनल में जो एलिमेंट है वो आ जाता है। और ए टू टू मतलब सेवन जो है, सेवन के पूरी रो पूरी कॉलम हाइड करने पे आता है, उसका opposite one. So new matrix बन जाएगी सेवन फोर टू वन। तो ये चारों न्यू एलिमेंट्स हमें मिल गए। इसे हम रो वाइज लिखते जाएंगे। सेवन, उसके बाद ए वन टू की पोजीशन पे फोर, ए टू वन की पोजीशन पर है two and A two two की पोजीशन पे one. Two second row second column मतलब two two, first row first column मतलब वन वन। तो ये हो गई भाई matrix of minors of A. Next हम निकालेंगे को फैक्टर्स। को फैक्टर्स का प्रोसेस देखेंगे हम। को फैक्टर्स के लिए A one one, A one two, A two one and A two two. अब जो matrix हमारी minors की आई हम उस पर फोकस करेंगे, फर्स्ट वाली matrix पे नहीं। ए वन वन की पोजीशन पर है सेवन, उसके बाद ए वन टू पे फोर, देन उसके बाद है टू एंड वन। तो ये सारे एलिमेंट्स लिख दीजिए। पोजीशन ऑफ एलिमेंट्स लास्ट एक वीडियो में भी डिस्कस किया हुआ है। इसको मल्टीप्लाई करेंगे हम माइनस वन के साथ। अगर ये थ्री बाई थ्री की matrix है तो यहाँ नाइन एलिमेंट्स रहेंगे और सबको आप माइनस वन से मल्टीप्लाई करेंगे और उनकी पोजीशन उसके पावर में लिख देंगे। जैसे ये है वन वन तो वन प्लस वन, नेक्स्ट आएगा वन प्लस टू, उसके बाद आएगा टू प्लस वन और टू प्लस टू। अब अगर आपका जो पावर है वो ऑड नंबर आता है प्लस करने पर तो आपकी साइन चेंज हो जाएगी। अगर प्लस साइन है तो माइनस हो जाएगी, माइनस है तो प्लस हो जाएगी। और अगर आपका पावर इवन नंबर आता है ऐड करने पे तो सेम सिग्ने साइन रहेगी, अगर प्लस है तो प्लस, माइनस है तो माइनस। तो आप यहाँ वन प्लस वन देख सकते हैं टू, वन माइनस वन को टू टाइम्स हम अगर मल्टीप्लाई करते हैं तो प्लस आ रहा है, one plus one is even number, तो कोई साइन चेंज नहीं हुई। वन प्लस टू मतलब थ्री, यानी ऑड नंबर आ गया है तो साइन चेंज हो जाएगी, प्लस फोर बन जाएगा माइनस फोर। उसके बाद वाला टू प्लस वन, इसका भी पावर जब हम ऐड कर रहे हैं तो एक ऑड नंबर है, मतलब इसकी भी साइन चेंज हो गई। और टू प्लस टू जो कि एक इवन नंबर दे रहा है तो इसकी साइन चेंज नहीं होगी, ये न्यू matrix बन गई seven minus four minus two and one. तो ये हो गया आपका minors and cofactors. Shortcut trick आप ये कर सकते हैं कि अगर आप cofactors नहीं निकालना चाहते तो आप सिर्फ डायगोनल वाले जो एलिमेंट है टू बाई टू में उसकी साइन चेंज कर दीजिए, यानी कि सेकेंड वाली पोजीशन और नीचे के रो में फर्स्ट पोजीशन। आप यहाँ देख सकते हैं अगर टू बाई टू की matrix है तो मुझे सिर्फ ये दो की साइन चेंज करना है, तो ये बन गया cofactor of two by two. और अगर थ्री बाई थ्री है तो उसका भी देखिए कैसे बनेंगे कोफैक्टर, सिर्फ सेंटर वाले एलिमेंट्स की साइन चेंज होगी पूरा काइट शेप में। फर्स्ट रो में जो सेंटर का एलिमेंट है उसकी, उसके बाद नीचे अगर आप आते हैं तो फर्स्ट एंड थर्ड एलिमेंट और नीचे सेंटर।